UPI के जरिए पेमेंट पिछले कुछ सालों में तेजी से पॉपुलर हुए हैं और दुनिया भर में भारत के इस इनोवेशन को सराहा जा रहा है। कई देश इसे अपने यहाँ अपनाने की प्रक्रिया में भी हैं, लेकिन UPI के जरिए पेमेंट को लेकर आम लोगों को एक परेशानी है, वो ये कि इसके जरिए आप अपने बैंक खाते से ही पेमेंट कर सकते हैं। मतलब अगर आपके खाते में पैसा है तो ही आप किसी को UPI के जरिए पैसे दे सकते हैं। अब कई दफा ऐसा भी होता है कि लोगों के खाते में पैसे खत्म हो जाते हैं। ऐसे में UPI के जरिए हो सकने वाले पेमेंट आप नहीं कर पाते हैं और आपको क्रेडिट कार्ड पेमेंट के लिए पीओएस मशीन का इस्तेमाल करना पड़ता है। खैर, ये दिक्कत आपकी ही नहीं, RBI की नज़र में भी थी। इसी वजह से पिछले साल रिजर्व बैंक ने कहा था कि अब आम लोगों को UPI के पेमेंट क्रेडिट कार्ड के जरिए करने की परमिशन दी जाएगी। यह आम लोगों की परेशानी को दूर करने की दिशा में एक बड़ा कदम है। नमस्कार, आप देख रहे हैं बिजमनी और मैं हूं श्रेया ठाकुर। इस पेमेंट सिस्टम के तहत कस्टमर्स को एक क्यूआर कोड स्कैन करना होगा। इसके बाद कस्टमर क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर पाएंगे। UPI को क्रेडिट कार्ड से लिंक करने की Facility मिलना एक गेम चेंजर माना जा रहा है। लेकिन यहाँ एक बड़ा सवाल ये है कि ये पूरी प्रोसेस होगी कैसे और आम लोग इसका फायदा कैसे उठा पाएंगे। तो चलिए आपको इसकी पूरी जानकारी देते हैं। पहली बात तो ये कि आपको अपनी क्रेडिट कार्ड को UPI के साथ लिंक करना होगा। इसके लिए आपको अपने फ़ोन में भीम ऐप डाउनलोड करना होगा। यहाँ आप खुद को रजिस्टर करके क्रेडिट कार्ड को लिंक कर सकते हैं। अब आप भीम ऐप के ऊपरी लेफ्ट साइड में जाए, जहां आपका बैंक खाता सेक्शन है। इसके नीचे प्लस साइन वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। यहां से आप क्रेडिट कार्ड वाला ऑप्शन चुनें। इसके बाद आपके सामने क्रेडिट कार्ड जारी करने वाला बैंकों की लिस्ट आएगी। अगर आपका बैंक इसमें शामिल है तो अपने क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स इसमें भर दें। अभी सभी बैंकों के क्रेडिट कार्ड UPI पेमेंट के लिए एनेबल नहीं है। अभी HDFC bank, Indian bank, Punjab national bank, union bank के ही क्रेडिट कार्ड UPI के साथ लिंक किए जा सकते हैं। तो अगर आपका बैंक इसमें शामिल है तो आपने अपने क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स इसमें भर दी है, तो अब आपको एक UPI पिन सेट करना होगा। ये काम आप ऐप से ही कर सकते हैं। पिन चार या छह अंक का हो सकता है। इसके बाद आपका क्रेडिट कार्ड आपके UPI खाते से लिंक हो जाएगा। बस इसके बाद आप कहीं भी और कभी भी क्रेडिट कार्ड के जरिए UPI पेमेंट कर पाएंगे। तो ये थी क्रेडिट कार्ड के जरिए UPI के पेमेंट करने की पूरी प्रोसेस। बिजमनी के अगले एपिसोड में आपके पैसों से जुड़ी एक और जानकारी लेकर आएंगे। तब तक के लिए देखते रहिए biztak.